नमस्कार दोस्तों, InFocus civil academy के इस Current affairs की क्लासेस में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, जैसा कि आप लोग जानते हैं कि इस समय हम लोग Current affairs की क्लासेस में Current affairs को डायरेक्ट शुरू कर देने से, उसमें टॉपिक्स के डिस्कशन से पहले हम लोग इस बात पर ज्यादा तवज्जो दे रहे हैं कि Current affairs में प्रश्न वास्तव में पूछे किस तरीके के जाते हैं। उसमें हम लोग खंडवार तरीके से राष्ट्रीय, अंतर्राष्ट्रीय संक्षिप्तियों इत्यादि पर आधारित विभिन्न पहलुओं को समझे कि किस प्रकार के प्रश्न ज्यादा पूछे जा रहे हैं। इन सभी का हम लोगों ने अच्छे से विश्लेषण अपनी पिछली कक्षाओं में किया है। उसी क्रम में आज हम लोग शुरू करने जा रहे हैं पुरस्कारों के संबंध में। आप लोग जानते हैं कि संक्षिप्तियों वाला जो चैप्टर होता है आपका, अमूमन किसी भी मैगजीन में आप देखेंगे कि जो लास्ट में चैप्टर्स दिए होते हैं उनमें संक्षिप्तियां करके एक चैप्टर होता है, और उस संक्षिप्तियों में कई सारी वन लाइनर फैक्ट्स दिए रहते हैं जो करंट इवेंट से रिलेटेड होते हैं, और उनमें एक पूरा सेक्शन होता है पुरस्कार से संबंधित। आज का यह वीडियो दरअसल उन्हीं पुरस्कारों के बारे में है जो कि हमारे Current affairs की क्लासेस में काफी महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं, क्योंकि ये Current affairs का वो सेक्शन है जो वास्तव में एक बहुत अहमियत रखता है। और उस अहमियत रखने का कारण ये है क्योंकि ये होता है इतना और इससे नंबर इतने आ सकते हैं। ठीक है, मतलब जितना इसमें हमें पढ़ना है उसकी तुलना में इसका वेटेज ज्यादा है। अब आप कहेंगे कि वेटेज कितना है, तो जरा नजर मार लेते हैं वेटेज है कितना। तो देखिए, वैसे अगर ओवरऑल हम लोग Current affairs का वेटेज देखें तो पिछले जो पांच prelims एग्जाम की यदि हम लोग बात करें तो पिछले पांच prelims एग्जाम यानी 2021, 2016 की पुनर्परीक्षा, 2017 की, ऐसे करके जितने भी एग्जाम्स थे उनमें देखेंगे तो Current affairs एक बार पूछा गया 16 नंबर का, 25 नंबर का, 23 नंबर का, 15 नंबर का, 22 नंबर का। यानी on an average current affairs plays a vital role in RO ARO preparation because it carries around 22 questions of current affairs. Current affairs के लगभग 22 क्वेश्चन हमारे प्रारंभिक परीक्षा में देखने को मिलते हैं ऑन एन एवरेज यदि बात करें। और इसमें से भी यदि हम लोग देखें कि अवार्ड्स वाले क्वेश्चन कितने रहते हैं जो हमारे पुरस्कार से संबंधित होते हैं, तो उसमें देखिए RO ARO में आपके एक से दो प्रश्न पूछे जाते हैं, लेकिन ये आप समझिए कि ये न्यूनतम एक प्रश्न तो हर वर्ष दिखता ही है, परंतु यदि अधिकतम की बात करें तो इसमें आप ये समझ लीजिए 2017 के एग्जाम में इसमें छह प्रश्न भी पूछे गए हैं। ठीक है, 2017 के एग्जाम में छह प्रश्न, सॉरी 2016 के एग्जाम में जो पुनर्परीक्षा हुई थी 2019 में, उसमें यहां पर छह प्रश्न भी पूछे गए हैं। और वही पीसीएस की यदि बात करें तो यहां पर दो से तीन प्रश्न प्रतिवर्ष पूछे ही जाते हैं। तो ऐसे में ये जो पुरस्कार वाला सेक्शन है ये हमारे लिए most important section current affairs का हो जाता है। उसका कारण सिर्फ और सिर्फ ये है कि यहां पर आपको 20 से 25 पेजेस से दो तीन मार्क्स पक्के हो जाते हैं। आप सोचिए, कोई कोई सब्जेक्ट है जिससे आप पांच छह नंबर के लिए हो सकता है ढाई सौ तीन सौ पेज की बुक पढ़ें, और यहां पर दो तीन नंबर आपके पक्के हो जा रहे हैं केवल इतने से, यानी 20 से 25 पेजेस से। और ये 20-25 पेजेस में अपनी हैंडराइटिंग वाले नोट्स जो मैं आपको प्रोवाइड कराता हूं उसकी बात कर रहा हूं, ठीक है, जिसमें आमतौर पर आप देखेंगे तो टाइपिंग वाले में पेजेस की संख्या कम हो जाती है और हैंड रिटन में वो ज्यादा हो जाती है। उसकी मैं बात कर रहा हूं कि यहाँ पे केवल इतने से आपको दो से तीन नंबर का श्योर है कि नंबर वहां पे क्वेश्चन मिलता ही है। लेकिन उससे रिलेटेड जो प्रमुख समस्या है वो समस्या दरअसल ये है कि कई सारे पुरस्कार दिए जाते हैं, ठीक है, कई देशों द्वारा ये पुरस्कार दिए जाते हैं, उसके बाद कई भारतीयों को प्रदान किए जाते हैं। तो इस तरीके से आप देखेंगे कि ओवरऑल कई सारे पुरस्कार हो जाते हैं। और ये बात मैं कर रहा हूं जो आपकी Current Affairs की मैगजीन आती है, यदि हम लोग मैगजीन को हटा दें और डेली Current Affairs पे आ जाएं, जो कि आपको विभिन्न चैनल्स के माध्यम से कराया जाता है, उसकी यदि बात करें तो यहां पर बहुत ज्यादा बड़ा डेटा हमारा पुरस्कारों से ही संबंधित हो जाता है। तो वो सभी पुरस्कार याद करना कठिन है, उसमें कोई दो राय नहीं है। यही हमारी समस्या भी है, यही चुनौती भी है। और इसके समाधान के लिए एक बात तो तय है कि हम लोगों को एक फिल्टर लगाना बहुत जरूरी है। फिल्टर लगाना यानी प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस के एनालिसिस के आधार पर हम लोग ये तय कर सकते हैं कि कौन सा सेक्शन Current Affairs में, ये जो पुरस्कारों वाला सेक्शन है उसमें कौन से अवार्ड्स ऐसे हैं जो बार-बार पूछे जाते हैं, कौन से अवार्ड किस आधार पर पूछे जा रहे हैं। यदि हम वो समझ लिए, ये ट्रेंड समझ लिए, तो वास्तव में हम लोग यहाँ पर प्रश्नों को आसानी से सॉल्व कर सकते हैं, क्योंकि तब हमारे पास मटेरियल्स हो जाएगा लिमिटेड। और ये बात मैं बार-बार कहता रहता हूं कि मटेरियल्स को लिमिट करना बहुत जरूरी है, क्योंकि यदि मटेरियल्स लिमिटेड नहीं होगा तो आप निश्चित तौर पर काफी चीजें पढ़ेंगे, और जितनी भी चीजें पढ़ेंगे, हर वो चीज जो आप पढ़ रहे हैं किंतु रिवाइज नहीं कर रहे हैं, उसका वास्तव में बहुत ज्यादा यूज है ही नहीं, ठीक है। तो revision is the key. Revision तो आपको करना ही है, कम से कम तीन से चार बार रिवीजन करना है। और जाहिर सी बात है कि यदि आप सारा का सारा डेटा पढ़ेंगे तो वो रिवाइज करना मुश्किल होगा, इसलिए आपको एक फिल्ट्रेशन रखना बहुत जरूरी है। और वो फिल्ट्रेशन किस रूप में हो सकता है, ये आप लोग प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस के एनालिसिस के आधार पर देख सकते हैं कि कौन से प्रकार के प्रश्न वो ज्यादा पूछे जाते हैं, और पूछे भी जाते हैं तो क्यों पूछे जाते हैं, उसकी क्या रिलेटिविटी होती है जिस वजह से वो पूछे जाते हैं। तो इसका एक सेट पैटर्न हम लोगों को विभिन्न एग्जाम्स में समझ में आ जाता है। जैसे यूपीपीएससी की बात करें तो RO/ARO में जो पैटर्न होता है और यूपीपीएससी की परीक्षा में पैटर्न होता है, यानी पीसीएस की परीक्षा में, इन सभी को यदि आधार बनाए तो हम लोग कुछ एक सेट पैटर्न देख पा रहे हैं, जिसके आधार पर हम लोग आज यहां पर चर्चा करने जा रहे हैं। तो आइए समझते हैं कि क्या-क्या वो पैटर्न होते हैं।
देखिए, सबसे पहले कि किसी भी देश के जो सर्वोच्च नागरिक सम्मान से सम्मानित यदि कोई भारतीय है, किसी भी देश का यदि सर्वोच्च नागरिक सम्मान किसी भारतीय को मिला है तो वो अपने आप में महत्वपूर्ण घटनाक्रम हो जाता है। वो चाहे प्रधानमंत्री मोदी को मिला हो, अगर भूटान से प्रधानमंत्री मोदी को कोई अवार्ड मिलेगा तो वो निश्चित तौर पर 2019 की परीक्षा में आ जाएगा। ठीक है, इसी तरीके से आप देखेंगे, अभी आपको पिछले दिनों मैंने Current Affairs में कराया कि टाटा सन्स के जो अध्यक्ष एन चंद्रशेखरन, उनको फ्रांस का Chevalier de la Legion d'Honneur award मिला। ठीक है, तो वो इसी वजह से कराया गया क्योंकि ऐसा प्रश्न पहले पूछा जाता रहा है। तो यदि किसी देश का सर्वोच्च नागरिक अवार्ड मिलता है तो वो प्रश्न हमारे लिए महत्वपूर्ण हो जाता है। एक तो आप इस प्रकार के पैटर्न में जो Current Affairs दिखेगा उसको तैयार कर लीजिए। दूसरा तरीका, जो एक टाइम पत्रिका होती है, आप लोग अक्सर सुनते होंगे, अमेरिका से प्रकाशित होती है, बहुचर्चित पत्रिका है, उसमें यदि पर्सन ऑफ द ईयर कोई बना है उससे रिलेटेड प्रश्न पूछ लिया जाता है। उसके अलावा देखेंगे तो कवर पेज पे कौन है, और यदि कवर पेज पे कोई भारतीय है तो वो हमारे लिए सर्वाधिक महत्वपूर्ण एस्पेक्ट हो जाता है। एथलीट ऑफ द ईयर, इस प्रकार के कुछ पर्सन ऑफ द ईयर, ये सब डिक्लेयर जो किए जाते हैं, ये दरअसल मैगजीन इतनी महत्वपूर्ण है कि यहाँ से प्रश्न डायरेक्टली हम लोग को मिलते हैं और इस पर पहले जो है वो सारे प्रश्न पूछे जा चुके हैं इस प्रकार के। अब जैसे अभी मैंने हाल ही में आपको कराया था कि दीपिका पादुकोण को यहाँ कवर पेज पर इसमें शामिल किया गया था, तो इसीलिए मैंने उसको वहां पर फोर स्टार मार्क का बताया था, क्योंकि इस प्रकार के प्रश्न पहले पूछे जाते हैं। अगला देखते हैं, भारत के कुछ प्रतिष्ठित पुरस्कार होते हैं, जो भारत के ऐसे पुरस्कार जो कि किसी प्रतिष्ठित व्यक्ति को मिल रहे हैं, ठीक है, तो वो इंपॉर्टेंट हो जाता है। दूसरी बात कि भारत के प्रतिष्ठित पुरस्कार जो किसी भी व्यक्ति को मिल रहे हैं, मतलब या तो पुरस्कार प्रतिष्ठित होना चाहिए या व्यक्ति प्रतिष्ठित होना चाहिए। यदि इन पर आप गौर कर लिए तो आप ये पैटर्न को समझ सकते हैं। जैसे पुरस्कार कौन-कौन से हो सकते हैं, तो पद्म पुरस्कार यहाँ पर सर्वाधिक महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं, जिसमें आपको पता है तीन प्रकार के होते हैं, पद्म विभूषण, पद्म भूषण और पद्मश्री। पद्म विभूषण की यदि बात करें तो अक्सर ये पूछा जाता है, इस वजह से यहाँ पर आपको जितने भी हैं, ये चूंकि बहुत ज्यादा नहीं दिए जाते हैं, बहुत ज्यादा व्यक्तियों को नहीं दिए जाते हैं, इसलिए इसमें आपको सभी याद करने हैं, सब के सब याद करने हैं, किसको मिला है, किस फील्ड से मिला है, वो कहां का रहने वाला है, ये आपको याद रखना है। यानी क्षेत्र का मतलब वो जिस एरिया का रहने वाला है वो, और जिस स्पेशलिटी में है वो, यानी कोई यदि आ, नेता है तो वो यदि सार्वजनिक सेवा से जुड़ा हुआ है तो वो भी आपको समझना है। तो ये यहाँ पर संबंधित क्षेत्र और व्यक्ति इंपॉर्टेंट हो जाता है। एक बार तो प्रश्न ये भी पूछ लिया गया कि इसमें पद्म विभूषण जो है वो कितने मरणोपरांत व्यक्तियों को मिला, तो यानी कि यहाँ पर पद्म विभूषण हमारे लिए सर्वाधिक महत्व का हो जाता है।
पद्म भूषण कंपेरेटिवली इनसे ज्यादा लोगों को मिलता है, लगभग 10-12 लोगों को मिल जाएगा, परंतु श्री से कम ही रहता है, इसलिए कोशिश कीजिए कि आप इनको भी याद कर लीजिए। लेकिन पद्मश्री यदि आप देखेंगे तो ओवरऑल ये सारी चीजें, तीनों चीजें आपकी 110-20 लोगों को लगभग मिल जाती है। तो क्या सारे याद करने जरूरी हैं? तो वहां पे आप एक फिल्टर लगा सकते हैं कि जो भी लोग उत्तर प्रदेश के उसमें निवासी हैं उनको आप लोग ध्यान रखिए, ठीक है, उनको याद कर लीजिए कि वो किस फील्ड से रिलेटेड है। दूसरी बात कि कुछ एक ऐसे फेमस एक्टर एक्ट्रेस होंगे जिनसे रिलेटेड आपको प्रश्न मिल जाएगा। जैसे आपको कंगना रनौत को जब मिला था पद्मश्री तब वो प्रश्न आ गया था, ठीक है। इसी प्रकार से कुछ स्पोर्ट्स पर्सन होते हैं, उनको जब मिलता है तो वो भी आप याद कर लीजिए कि वो किस फील्ड से रिलेटेड है। लीडर्स कुछ ऐसे होते हैं जो कि बहुत चर्चित होते हैं, उनको आपको जानकारी रखनी चाहिए कि उन्हें पद्मश्री या पद्म भूषण मिला है, क्या मिला है, वो सभी चीजें। एंटरप्रेन्योर्स में आप देखेंगे कि कुछ सोशल या बिजनेस एंटरप्रेन्योर्स होते हैं जो कि काफी नामी गिरामी है, यदि उनको ये अवार्ड मिलता है तो भी आपके लिए महत्वपूर्ण विषय हो जाता है। तो उसमें से आप वास्तव में जो लिस्ट होती है सौ लोगों की हो सकती है, उन सौ लोगों में से आप ये देख लीजिए कौन यूपी का है, कौन बहुत फेमस है और क्या है, ये सभी चीजें यदि आप देख लेंगे तो उसमें भी फिल्टर कर पाएंगे। लेकिन इसमें जो सर्वाधिक महत्वपूर्ण होता है वो पद्म विभूषण होता है। अक्सर उसमें प्रश्न पूछे गए हैं, लगभग अगर पिछले दस वर्षों का प्रश्न पत्र देखें यूपीपीएससी के सभी एग्जाम्स का, तो आपको चार से पांच बार आपको पद्म विभूषण से प्रश्न मिल जाएगा। इसकी महत्ता यह है। आगे बढ़ते हैं, राजीव गांधी खेल रत्न। राजीव गांधी खेल रत्न आपको पता है खेल का पुरस्कार है, सर्वोच्च पुरस्कार में से एक है, और उनमें यदि हम लोग देखें तो जिसको अभी मेजर ध्यानचंद अवार्ड भी बोला जाने लगा है, इससे भी प्रश्न बन जाते हैं, ठीक है। और इसमें न केवल ये कि वो व्यक्ति आ, कौन है जिसको मिला है, बल्कि उसके साथ साथ वह किस खेल से संबंधित है। जैसे जब दीपा मलिक को मिला तो उनका खेल के बारे में पूछ लिया गया कि वो किस खेल से संबंधित है। इस वजह से यहाँ पर व्यक्ति और साथ में संबंधित खेल पर भी आप लोगों को गौर कर लेना है। एक बात आप लोग ध्यान से समझ लीजिए कि ये जो बातें यहाँ पर बताई जा रही हैं, इसका मतलब ये कतई नहीं है कि केवल इन्हीं को पढ़ना है। इसका मतलब सिर्फ इतना है कि आपको इनको पढ़ते समय कम से कम इंटू एट या सेवन, सात से आठ बार इसको आपको रिवाइज करना है, ठीक है। बाकी को आप हो सकता है एक या दो बार पढ़ के छोड़ दें, परंतु ये ऐसी चीजें हैं जो कि बहुत ज्यादा पूछी जाती हैं, लगभग सभी एग्जाम्स में पूछी जाती हैं, परंतु यूपीपीएससी के एग्जाम्स में इनकी महत्ता सबसे ज्यादा है और इस वजह से आपको इसको लगभग सात से आठ बार रिवाइज करना है। ये इतने ज्यादा महत्वपूर्ण चीजें यहाँ पर दी जा रही हैं। Dada Saheb Phalke award film line से संबंधित है और ये आपको देखने को मिलेगा कि कम से कम पिछले दस सालों में तीन से चार बार ये प्रश्न आता ही आता है कि दादा साहब फाल्के अवार्ड किसको मिला, तो इसलिए यह भी बहुत इंपॉर्टेंट है।
इसके अलावा आप लोग देखेंगे तो राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार, राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार भी हमारे यहाँ देश में जो सरकार द्वारा प्रोवाइड कराए जाते हैं वो भी इंपॉर्टेंट पुरस्कार होते हैं, उससे रिलेटेड भी प्रश्न पूछे जाते हैं। और यदा कदा कभी एक दो बार फिल्म फेयर से संबंधित भी पुरस्कार पूछ लिया गया कि फिल्म फेयर से कौन सा, ये आपको देखने को मिलेगा वनडे एग्जाम्स जो कि थोड़ा लोअर लेवल वाली होती हैं उसमें इस प्रकार के प्रश्न ज्यादा पूछे जाते हैं, ठीक है। लेकिन यहाँ पर आपको ये लिमिटेड दिखता है, फिल्म फेयर वगैरह से केवल एक ही बार प्रश्न पूछा गया, तो इस वजह से थोड़ा सा आप इसको ध्यान दे सकते हैं। गांधी शांति पुरस्कार, गांधी शांति एवं सद्भावना पुरस्कार, ठीक है, इंदिरा गांधी शांति निरस्त्रीकरण पुरस्कार, ये भी अपने आप में इंपॉर्टेंट हो जाता है। इसी प्रकार से एक अंतर्राष्ट्रीय गांधी पुरस्कार, ये वाले अवार्ड भी जो भारत सरकार द्वारा दिए जाते हैं, आ, हो सकता है कि भारत सरकार द्वारा ना भी दिए जाते हों, कुछ एक ऐसे अवार्ड हैं, परंतु ये प्रतिष्ठित अवार्ड हैं अपने आप अपने आप में, तो इस वजह से भी ये अवार्ड इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। अंतर्राष्ट्रीय गांधी अंतर्राष्ट्रीय स्तर के पुरस्कार हैं इस वजह से। पृथ्वी विज्ञान मंत्रालय द्वारा स्मार्ट सिटी अवार्ड या राष्ट्रीय जल पुरस्कार, इस प्रकार के अवार्ड पे भी कभी-कभी प्रश्न बन जाता है, परंतु उसमें गौर करने लायक ये होता है कि यदि ऐसे कोई अवार्ड हैं उसमें यदि यूपी की कोई ठीक-ठाक रैंक आ रही है तो फिर आप उसको याद कर सकते हैं, क्योंकि यूपी यदि एक तो बहुत कम ही में अच्छा होता है और यदि वो अच्छा है तो फिर उससे वो प्रश्न जरूर पूछ लेते हैं। अमूमन ऐसा देखा गया है, जैसे राष्ट्रीय जल पुरस्कार में जब पहला स्थान आया यूपी का, तुरंत उन्होंने तपाक से प्रश्न पूछ लिया। तो ये एक पैटर्न है जिसको आप समझ सकते हैं। कोई भी ऐसे अवार्ड यदि आपको दिखें जिसमें लगे कि यूपी आगे है, उसको आप मार्क कर सकते हैं, ठीक है। आगे बढ़ेंगे, सरकार द्वारा कोई यदि नया शुरू किया गया पुरस्कार है, कोई ऐसा पुरस्कार हो सकता है जो सरकार ने अभी नया नया शुरू किया हो, सरकार के किसी मंत्रालय ने शुरू किया हो, वो भी हो सकता है कि उस वर्ष में पूछ लिया जाए। हो सकता है वो आगे बहुत ज्यादा आ, काम का ना रहे, परंतु उस वर्ष के लिए तो वो इंपॉर्टेंट हो ही जाता है। तो ये भी पैटर्न आप समझ सकते हैं कि किसी में यदि यूपी आ गया है तो वो समझ लीजिए, या फिर किसी में यदि सरकार द्वारा नया नया शुरू किया गया है, जैसे एक बार प्रश्न आ गया था प्रेरक दौर सम्मान, क्योंकि वो उसी समय शुरू किया गया था और अपना ये स्वच्छता के लिए शहरी मंत्रालय द्वारा शुरू किया गया था, इस वजह से इस पर आधारित प्रश्न आ जाता था, ठीक है। एक आपका उत्तर प्रदेश से संबंधित यश भारती अवार्ड होता है, इससे भी रिलेटेड उत्तर प्रदेश का सर्वोच्च नागरिक सम्मान, इससे भी रिलेटेड प्रश्न पूछ लिए जाते हैं, ठीक है। तो हमारी यूपी की परीक्षा है, इसलिए यूपी को भी केंद्र में रखते हुए चलना है। कुछ ऐसे प्रतिष्ठित अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार भी होते हैं जो कि हमारे यहाँ पूछे जाते हैं। अब यहाँ पे भी खेल वही वाला है कि या तो वो पुरस्कार प्रतिष्ठित हो या फिर वो पुरस्कार को रिसीव करने वाले लोग प्रतिष्ठित हो। यदि ये दोनों ही केस फुलफिल होगा, मतलब ये दोनों में से कोई भी केस फुलफिल होगा, तो वहां पर प्रश्न पूछने की संभावना बन जाती है। जैसे यहां पर हम लोग देखेंगे प्रतिष्ठित अंतरराष्ट्रीय पुरस्कार कौन-कौन से, ऑस्कर, ऑस्कर से रिलेटेड प्रश्न जिसको आमतौर पर एकेडमी अवार्ड्स भी बोलते हैं, उससे रिलेटेड प्रश्न भी काफी पूछे जाते हैं। इसलिए उसमें आपको फिल्म कौन सी बेस्ट फिल्म चुनी गई, एक्टर या एक्ट्रेस कौन से बेस्ट हैं, डायरेक्टर उनके कौन है, ये हुआ है, या फिर यदि कोई इंडियन को मिला है तो वो तो हमारे लिए ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है कि किसी इंडियन को मिला है तो। इसके अलावा कई बार इंडियन का विनर जो रहा वो तो ठीक है, लेकिन कई बार इसकी जो नॉमिनेशन है, यानी ये भी पूछ दिया जाता है कि भारत की तरफ से ऑस्कर के लिए चुनी गई कौन सी आधिकारिक प्रविष्टि थी। तो यानी कि ये अवार्ड इतने महत्वपूर्ण है कि भारत की तरफ से भेजी जाने वाली नॉमिनेशन भी, प्रविष्टि भी दरअसल पूछ ली जाती है। तो इनको भी आप तैयार कर लीजिए, ठीक है। तैयार करने का मतलब इसको रिवाइज बार बार करना है। नोबेल पुरस्कार की यदि बात करें तो नोबेल पुरस्कार किसको मिला, किस सब्जेक्ट से रिलेटेड मिला, किस देश का है वो व्यक्ति, देश से रिलेटेड प्रश्न हालांकि कम पूछे जाते हैं, परंतु किस विषय से संबंधित है, किस खोज पर मिला, ये सभी बहुत जरूरी हैं। नोबेल पुरस्कार पे भी अक्सर प्रश्न पूछे जाते हैं। तो ये ऑस्कर और नोबेल ये तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। जिस वर्ष ओलंपिक होता है उधर भी आप देखेंगे कि ओलंपिक मेडल जो है उससे संबंधित भी कई सारे प्रश्न पूछ लिए जाते हैं, खासतौर पर इंडियन जो भी जीतते हैं उनसे रिलेटेड, और साथ ही साथ मैक्सिमम किसे मिला है ये भी आपका प्रश्न बन सकता है कि ओलंपिक मेडल जो है वो किस देश को मैक्सिमम मिला है या फिर किस व्यक्ति को मैक्सिमम मिला है, ये सभी भी, या फिर भारत का कौन सा स्थान है, तो ये हम लोगों के लिए एक महत्वपूर्ण विषय हो जाता है। या फिर ओलंपिक कमेटी कोई अवार्ड वगैरह देती है, जैसे मान लीजिए कि बेस्ट कोच के लिए उसने अवार्ड दिया, आ, किसको दिया, पुलेला गोपीचंद को दिया, तो वो आपका अवार्ड उस समय में, उस साल की परीक्षा में पूछ लिया जाएगा और वो पूछा भी गया है। तो इस आधार पे भी आप समझ सकते हैं कि ये सर्वाधिक जो चर्चित महत्वपूर्ण अवार्ड हैं उससे रिलेटेड प्रश्न आपको बार-बार मिलेगा और यही कारण है कि आपको इसको बार-बार रिवाइज करते चलना है। आगे बढ़ेंगे, एशिया का नोबेल कहे जाने वाले रेमन मैग्सेसे पुरस्कार अगर किसी भारतीय को मिला है तो आप इसको ध्यान में रख लीजिए। पुलित्जर पुरस्कार पत्रकारिता के लिए यदि किसी भारतीय को मिला है तो आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। गोल्डन ग्लोब पुरस्कार फिल्म या एक्टर को, आ, किस एक्टर या फिल्म को मिला है, ये हालांकि उतना ज्यादा प्रतिष्ठित नहीं है, मतलब बहुत ज्यादा प्रतिष्ठित तो देखिए है, लेकिन हम लोगों के लिए बहुत ज्यादा पूछे जाने वाला विषय नहीं है। लेकिन फिर भी एकेडमी अवार्ड्स, ऑस्कर के साथ में गोल्डन ग्लोब और बाफ्टा, ये ऐसे अवार्ड हैं जो कि इंपॉर्टेंट हैं। हालांकि इस पे अपने यहाँ बहुत ज्यादा प्रश्न नहीं बनते हैं, ठीक है। प्रित्जर पुरस्कार आपको पता है वास्तुकला के लिए दिया जाता है, अगर ये भी किसी इंडियन को मिल रहा है तो वो हमारे लिए महत्वपूर्ण हो जाता है, ठीक है। तो ये सभी कुछ अंतरराष्ट्रीय प्रतिष्ठित अवार्ड्स हैं जिनसे रिलेटेड हम लोगों को जानना है।
लेकिन कुछ अंतरराष्ट्रीय अवार्ड ऐसे भी होते हैं जो कि किसी प्रतिष्ठित भारतीय को मिले, और यदि वो प्रतिष्ठित भारतीय को मिल रहे हैं तो वह भी महत्वपूर्ण हो जाता है। जैसे Champions of the Earth award किसको मिला? नरेंद्र मोदी को। अब नरेंद्र मोदी को मिला तो मतलब वो इंपॉर्टेंट हो गया, ठीक है, यूएनओ के द्वारा ये दिया जाता है तो वो अपने आप में इंपॉर्टेंट हो गया। इसी प्रकार से highest civilian order of a country, किसी भी देश का यदि सर्वोच्च नागरिक सम्मान मिल रहा है तो वो प्रश्न अक्सर पूछ लिया जाता है, इसलिए उसको तो आप लोग अच्छे से याद कर ही सकते हैं। अब ये हो सकता है कि किसी मान लीजिए किसी नेता को मिल जाए, या फिर किसी ऐसे आ, मतलब किसी नेता पॉलिटिशियन को अलावा, जैसे मान लीजिए पिछले साल शशि थरूर को मिल गया, ठीक है, जो हमारा फ्रांस का सर्वोच्च सम्मान, इस बार वो एन चंद्रशेखरन को मिल गया, तो ऐसे करके ये हमारे लिए थोड़े महत्वपूर्ण अवार्ड हो जाते हैं, ठीक है। इसी प्रकार से मान लीजिए किसी देश में, अब जैसे नरेंद्र मोदी को फ्रांस की जो बैस्टिल डे परेड होती है वहां पर उनको गेस्ट ऑफ ऑनर आमंत्रित किया गया, ये महत्वपूर्ण प्रश्न हो गया। तो ये सभी पुरस्कार अथवा सम्मान हमारे लिए महत्वपूर्ण हो जाते हैं। इसके अलावा कुछ साहित्य के पुरस्कार भी होते हैं जिसकी अपनी महत्ता है, वो भी अक्सर पूछ लिए जाते हैं। अभी इन पूरे पुरस्कार की चर्चा में हम लोगों ने खेल के पुरस्कार को अलग रख दिया है, ठीक है। खेल के पुरस्कारों को हम लोग यहाँ पर चर्चा नहीं कर रहे हैं क्योंकि वो खेल वाले सेक्शन में जाएगा। यदि साहित्य के पुरस्कारों की बात करें तो यहाँ पर आप देखिए अंतर्राष्ट्रीय साहित्य के स्तर पर बुकर पुरस्कार, मान बुकर पुरस्कार, नोबेल पुरस्कार, ये सभी अवार्ड जो है बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। खास तौर पे नोबेल पुरस्कार जो होते हैं आपके वो सभी बहुत ही ज्यादा, ठीक है। राष्ट्रीय स्तर पर यदि आप देखेंगे तो ज्ञानपीठ पुरस्कार एक ऐसा पुरस्कार है जो पिछले 10 साल की यदि हम लोग यूपीपीएससी की सभी परीक्षाएं देखें तो कम से कम ये पांच से छह बार ये प्रश्न पूछा गया है अलग-अलग परीक्षाओं में, बीओ की हो या RO ARO की हो, पीसीएस की हो, इन सभी में यदि हम लोग मिलाएं तो पांच से छह बार ज्ञानपीठ से प्रश्न पूछा गया है, ठीक है। सरस्वती अवार्ड हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, मतलब इसको याद कर लेना चाहिए। हालांकि बहुत ज्यादा पूछे जाने का ट्रेंड नहीं है, फिर भी सरस्वती और व्यास बिरला फाउंडेशन वाले। साहित्य अकादमी अवार्ड हमारे लिए वैसे तो ये कई भाषाओं में दिया जाता है, परंतु हमारे लिए हिंदी और उसके साथ में आप अंग्रेजी या उर्दू, इन तीनों के आप याद कर सकते हैं, ठीक है। हिंदी, अंग्रेजी, उर्दू, इसके साहित्य अकादमी अवार्ड किसको मिले वो याद कर लीजिए। भारत भारती अवार्ड आपको पता है यूपी का सर्वोच्च साहित्यिक अवार्ड है, इसको आप देख लीजिए कि ये किसको मिला है, ठीक है। उसके साथ ही मैथिली शरण गुप्त, मैथिली शरण गुप्त अवार्ड ये बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन इस प्रकार के आप देखेंगे साहित्य से संबंधित अवार्ड भी जनरली पूछ लिए जाते हैं।
अब आप समझिए, इन सारी चर्चा परिचर्चा का लब्बो लुआब मैं क्या कहना चाह रहा हूं। वो लब्बो लुआब यही है कि दरअसल ये सभी ऐसे पैटर्न हैं जो कि एनालाइज किए जा सकते हैं प्रीवियस ईयर क्वेश्चन के हिसाब से, और इससे हम लोग समझ क्या सकते हैं, ये समझ ये ले सकते हैं कि यहाँ पर जो पुरस्कार, यदि कोई बहुत प्रतिष्ठित पुरस्कार है तो वो यहाँ पर लिखा हुआ है। ये सभी इतने प्रतिष्ठित पुरस्कार हैं कि ये जिसको भी मिल रहे हैं वो इंपॉर्टेंट है। लेकिन इसके अलावा कोई ऐसा भी अवार्ड हो सकता है जो दरअसल पहली बार किसी भारतीय को मिल रहा हो, या फिर किसी एक प्रतिष्ठित भारतीय को मिल रहा हो, या फिर कुछ इस प्रकार की सिचुएशन होगी, तो वह भी हमारे लिए बहुत महत्वपूर्ण हो जाएगी। आपको पढ़ने, जितने भी अवार्ड्स आप लोग पढ़ रहे हैं, आपकी जितनी भी मैगजीन्स वगैरह हैं उनमें वो कई सारे अवार्ड दिए रहते हैं, आप उनको पढ़िए, परंतु ध्यान किस पे ज्यादा देना है वही इस वीडियो का पूरा मकसद है। वो बातें यहाँ पर आपको एक्सप्लेन की गई हैं। इसकी पीडीएफ आपको हमारे ऐप पर मिल जाएगी, एक वहां पर यूट्यूब पीडीएफ नाम से एक फोल्डर बना हुआ है जहां पर आपको इसकी सारी पीडीएफ अवेलेबल करा दी जाएंगी, जितने भी यूट्यूब के वीडियोज अब हमारे आ रहे हैं उसमें। तो चलिए क्लास को यहीं पे एंड करते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार।